आज के वीडियो में जो हम लोग सीखेंगे, उसका नाम है construct a sixteen cross one line mux using two eight cross one and one two cross one multiplexer. मतलब सिक्सटीन क्रॉस वन लाइंस का हमको एक मल्टीप्लेक्सर बनाना है, किसको जोड़ के? दो एट क्रॉस वन की मल्टीप्लेक्सर की मदद से और एक टू क्रॉस वन मल्टीप्लेक्सर की मदद से। ठीक तो इसमें आपको क्लियर दे दिया हुआ है कि दो इनको यूज़ करना है और एक इसको यूज़ करना है। आप जानते हैं कि जब भी हम कोई मल्टीप्लेक्सर बनाते हैं, जैसे सिक्सटीन बनाना है तो उसको टू की पावर में लिख देते हैं तो इतनी हमारी क्या होती हैं, सिलेक्शन लाइंस होंगी। तो हमको जब भी इसको बनाना होगा तो हमको चार सिलेक्शन लाइंस की ज़रूरत पड़ेगी इसमें और इसमें। ठीक तो इसके लिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, हमने एट क्रॉस वन के दो जो हैं मल्टीप्लेक्सर बना लिए। पहला मल्टीप्लेक्सर हो गया एट क्रॉस वन का, zero one two three four five six और सेवन। एट क्रॉस वन में आप जानते हैं टू की पावर थ्री, मतलब यहाँ पे कितनी सिलेक्शन लाइंस होंगी, तीन सिलेक्शन लाइंस होंगी। ठीक, और टू क्रॉस वन में कितनी सिलेक्शन लाइंस होंगी, टू की पावर वन मतलब वन सिलेक्शन लाइन होगी। ठीक, ये बात अब क्लियर हो गई होगी। अब देखिए एट क्रॉस वन में हमने बात करी तो यहाँ पे I zero, I one, I two, I three, I four, I five और आई सिक्स और आई सेवन। ठीक, अब एक हमारा आउटपुट होता है तो हमने आउटपुट सपोज वाई वन ले लिया। ठीक, अब हमने इसी तरीके से दूसरा एट क्रॉस वन का मल्टीप्लेक्सर बनाया, एट क्रॉस वन मल्टीप्लेक्सर, और इसका नाम हो गया वाई टू। ठीक, इसमें भी आपके सात इनपुट होंगे, zero one two three four five six और सेवन। ठीक, बट यहाँ पे जो हम लोग नंबरिंग करेंगे वो करेंगे eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen और फिफ्टीन। तो सेवन ये हो गए, सेवन ये हो गए। ठीक, चूँकि हमको यहाँ पे two eight cross one use करने थे तो दो एट क्रॉस वन हो गए, तो यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ इनपुट्स कितने हो गए, सोलह, मतलब हमको यहाँ पे सोलह हो गए। उसके बाद अब एक टू क्रॉस, हाँ उसके बाद एक चीज़ अभी इसमें रह जाती है, सिलेक्शन लाइंस इसकी बात कर लेते हैं। तो सिलेक्शन लाइंस यहाँ पे कितनी हो जाएंगी, वन टू और थ्री, तो एस टू, एस वन और एस जीरो। ठीक, यहाँ पे सिलेक्शन लाइन कितनी हो जाएगी, एस टू, एस वन और एस जीरो। ठीक, ये बात सबको समझ में आ गई होगी। अब उसके बाद यहाँ पे हम क्या करेंगे, एक टू क्रॉस वन का मल्टीप्लेक्सर बना देंगे। Two cross one, two cross one में कितनी हमारे पास इनपुट्स होंगे, दो इनपुट होंगे।
टू क्रॉस वन में हमारे पास दो इनपुट होंगे और यहाँ पे एक आउटपुट होगा। एक आउटपुट का नाम हमने वाई रख दिया, ठीक। अब एक चीज़ आप देख रहे होंगे, two cross one, two cross one की हमने जब यहाँ पे बात करी थी तो यहाँ पे क्या हुआ था, टू क्रॉस वन का मतलब टू की पावर वन मतलब वन सिलेक्शन लाइन होगी यहाँ पे, ठीक। तो यहाँ पे एक सिलेक्शन लाइन हो गई। यहाँ पे जो सिलेक्शन लाइन का नाम देंगे वो हम एस जीरो, एस वन और एस टू दे चुके हैं, ठीक। तो यहाँ पे हो जाएगी हमारी एस थ्री, ठीक। उसके बाद इन दोनों को हम लोग आपस में ऐड ऑन कर देंगे, ठीक। तो अब ये जो हमारा एक मल्टीप्लेक्सर बनकर तैयार हुआ है, ये 16 क्रॉस वन का मल्टीप्लेक्सर बन के तैयार हो गया, इम्प्लीमेंट हो गया। किसकी मदद से? Using two eight cross one multiplexer and one two cross one multiplexer, ठीक है। आई आई होप कि आप सभी को वीडियो समझ में आ गया होगा। अगर नहीं समझ में आया तो प्लीज़ इसको फिर से देखें, दोबारा देखें, एक से दो बार देखेंगे तो वीडियो आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। Bye bye, take care, like share comment ज़रूर करें।